अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो आज हम लेकर आए हैं Muharram स्पेशल दो डिशेस। तो यहाँ पर हमने बनाई है एक तो खीर जो बहुत ज़्यादा tasty बनती है और सीधी सादी चावलों से, जो हम मोटे चावलों से बनाएंगे, और दूसरा बनाया हमने Malida जो Muharram में घर घर बनाया जाता है। ये बहुत ही इजी तरीके से हमने बनाया है। तो चलिए पहले Malida बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने जो नॉर्मली आटा रहता है उसके ले लिए हैं दो पेड़े, देसी घी लिया है, कुछ काजू बादाम लिए हैं और थोड़ा सा नारियल ग्रेट करके ले लिया है। चार से पाँच चम्मच ली है चीनी और यहाँ पर ले लिए हैं किशमिश। किशमिश के हमने दस से पंद्रह पीस लिए हैं। तो यहाँ पर जो काजू बादाम हैं उनको हम थोड़ा बारीक, थोड़ा दरदरा और थोड़ा वैसा मोटा काट लेंगे इस तरह से। और यहाँ पर हमने पैन ले लिया है, पैन में दो चम्मच डाल दिया है देसी घी और इसमें जो हमने ये काजू बादाम काटा है वो डाल देंगे इस तरह से। उसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि ये क्रंची हो जाएंगे और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा जब हम मलीदे में डालेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ बारीक हैं और कुछ मोटे पीसेस हैं। तो ऐसा करने से जो डालेंगे हम मलीदे में वो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और यहाँ पर हमने जो ये ग्रेट करके नारियल रखा था तो यहाँ पर इसको भी डाल देंगे और थोड़ा सा एक से दो मिनट इसको भी इसमें भून लेंगे। फिर इसमें किशमिश डाल देंगे और यहाँ पर हम कर देंगे गैस बंद। बस इनको इतना ही पका लेना है। तो यहाँ पर हमने मुश्किल से इनको दो से तीन मिनट ही बना पकाया है और यहाँ हम इसमें कटोरी में ये निकाल लेंगे। ये जो हमने पेड़े लिए हैं दो, इस पे हम आटा लगा लेंगे और इनका एक रोटी बनाएंगे। तो यहाँ पर इसको एक बारीक रोटी बना लेनी है। इसमें बस हल्का सा नमक है और यहाँ पर जो हमने देसी घी लिया है वो अच्छे से चारों तरफ इस रोटी पर मल देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा आटा जो डस्ट कर देंगे इस तरह से डस्ट कर दें। फिर एक तरफ से इसको इस तरह से उठाकर मोड़ लें और फिर यहाँ पर भी हम देसी घी लगा देंगे और थोड़ा सा आटा डस्ट कर देंगे इस पर भी। इससे क्या होगा कि ये बहुत ही क्रंची परांठे बनकर तैयार होंगे। जब इनको हम तोड़ेंगे तो ये बहुत क्रंची होंगे और बहुत खस्ता होंगे। तो इस वजह से हमने ये देसी घी का यूज़ किया है। देसी घी में आप इनको बनाइएगा, अगर नहीं तो आप रिफाइंड में भी इसको बना सकते हैं, मगर देसी घी में इसको बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा tasty बनेंगे। बस अब इस तरह से हमने चारों तरफ से इसको मोड़ दिया है और एक परांठे की शेप दे दी है। तो इस तरह से इसको चकोर परांठा बना लेना है। तो यहाँ पर हमने रख दिया है तवा, तवा गरम है और यहाँ पर इसको डाल देंगे। जब एक तरफ से ये अच्छे से सिक जाए तो दूसरी तरफ इसको पलट देंगे। फिर इसमें लगा देंगे अच्छे से देसी घी।
घी इसमें अच्छे से लगाएं और जब फिर इसको पलट के दूसरी तरफ भी इस पर घी लगा देंगे। इससे ये पराठा बहुत ही तो यहाँ पर अलटते पलटते इसको अच्छे से सेक लेना है। इस तरह से दबाकर इसको हम सेक लेंगे जिससे कि इस पे अच्छे निशान आ जाएं और ये क्रंची पराठा बनकर तैयार हो जाए। तो ये देखिएगा कितना अच्छा पराठा बनकर तैयार है। बस इसको ऐसे निकाल लेना है फटाफट। अब दूसरा पराठा भी हम इस तरह से ही सेक लेंगे क्योंकि इनको गर्म ही तोड़ना होता है। तो यहाँ पर ये गर्म पराठा है, एकदम हाथ में भी पकड़ा नहीं जा रहा है। बस इस तरह से इसको फटाफट तोड़ लेना है। बहुत गर्म है, इस वजह से टूटने में थोड़ी परेशानी हो रही है। आप चाहें तो मिक्सर जार में भी इसको डाल के तोड़ सकते हैं, मगर हाथ से तोड़ने में इसका कुछ और ही मज़ा है। हाथ से इस तरह से तोड़िएगा और फिर इसको बारीक कर लेंगे। तो यहाँ पर डाल देंगे हम चीनी। चीनी डालकर और इसको बारीक कर लेंगे चीनी के ज़रिए और बारीक हो जाएगा। इस तरह से इसमें अच्छे से चीनी भी मिक्स हो जाएगी। और ये गर्म पराठा है तो चीनी डालेंगे तो ये अच्छे से इसमें घुल भी जाएगी। तो बस इस तरह से इसको अच्छे से मसल लेना है। तो यहाँ पर अच्छे से ये मसल लिया है। इसमें अब डाल देंगे जो हमने ये मेवा भून कर रखी थी थोड़ी सी, अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर बहुत ही tasty ये malida बनकर तैयार है। बस इसको अब हम डिश आउट करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये खाने देखने में जितना tasty बना है उतना ही खाने में भी बहुत अच्छा बनता है और बहुत आसानी से आप इसको घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये Muharram में ख़ास तौर पर घर घर बनाया जाता है और वैसे भी आप चाहें तो इसको बनाकर खा सकते हैं। ये बड़े छोटे सबके दिलो जान होते हैं, बहुत अच्छा लगता है सबको बहुत खाना ये। और ऊपर से इसमें हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो आप खुद देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा लग रहा है। आप इसको नॉर्मली भी बनाकर खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दूसरी रेसिपी तैयार करते हैं। यहाँ पर हमने ले लिए हैं ये मोटे चावल। जो मोटे चावल मिलते हैं जो सर्दियों में यूज़ किए जाते हैं वो हमने यहाँ पर लिए हैं। खीर में इनसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो लगभग ये 100 ग्राम चावल हैं और यहाँ पर हमने जो 2 किलो दूध लिया है उसमें से 2 से 3 चम्मच ये बड़े चम्मच हमने निकाल लिया है। ये नीम गर्म दूध है, इसमें हम डाल देंगे ये 2 रस। इस तरह से इनको तोड़कर इसमें भिगो देंगे। इससे क्या होगा, ये रस अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, जिससे कि ये रस सॉफ्ट हो जाएं। इनको 5 से 10 मिनट इस तरह से ही भीगे रहने देना है, बस ये सॉफ्ट हो जाएंगे।
तो यहाँ पर हमने जो ये दो किलो दूध लिया है, इसमें मलाई अच्छी से आ गई है, इसको निकाले नहीं, इसमें ही ये घोल दें। और जब ये गर्म हो जाए तब इसमें हम ये डाल देंगे चावल जो हमने दो से तीन घंटे भिगो कर रख दिए थे। हमेशा याद रखें, जब भी आप चा खीर बनाएं उसमें मोटे चावलों का यूज़ करें, उससे ये घुली मिली खीर बनेगी और टेस्ट में भी बहुत अच्छी बनेगी। थोड़ी ये खुशबूदार चावल होते हैं और बहुत tasty kheer बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर अभी हमने बराबर इसको चलाते रहना है जिस जब तक ये चावल फूल नहीं जाते, और फिर मीडियम लो कर देंगे। और यहाँ अच्छे से ये पापा जो हमने इसमें रस डाला था वो भी फूल गया है, इसको डाल देंगे ग्राइंडर जार में और यहाँ इसको हम पी ग्राइंड कर लेंगे। और जब ये ग्राइंड हो जाए तब इसमें हम ये डाल देंगे। इससे क्या होगा कि ये गाढ़ी भी बनेगी और इसमें हमें मावा डालने का मावा नहीं डालना पड़ेगा, इस वजह से हमने इसका यूज़ किया है। और ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें डाल देंगे एक कटोरी चीनी, लगभग वेट में ये डेढ़ सौ ग्राम चीनी होगी। और बस ये आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, ये गाढ़ी होती जा रही है। इसमें चावल भी बन चुके हैं या पक चुके हैं। और यहाँ पर हमने ले लिया है ये दो से तीन चम्मच मिल्क मेड। अगर होममेड है तो आप डाल दें या नहीं डालना चाहते तो फिर इसमें मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, और वो भी नहीं डालना चाहते हैं तो भी ये खीर बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है। बस इस तरह से इसको अच्छे से और पका लेंगे। तो यहाँ पर हमने पाँच छः इलायचियाँ तोड़कर इसमें डाल दी हैं, जिससे इसकी खुशबू इसमें आए। इसकी खुशबू खीर में बहुत अच्छी लगती है। यहाँ ले लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम और पिस्ता हमने यहाँ पर ले लिया है। ले लिया है यहाँ पर एक चॉपर, इसमें इसको डाल के चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो इनको हाथ से भी काट सकते हैं या फिर मिक्सी के जार में डालकर दरदरा सा पीस सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिएगा इस तरह से ये ड्राई फ्रूट्स कट कर तैयार हैं। और यहाँ पर आप खीर का भी टेक्सचर देख सकते हैं, ये और भी गाढ़ी हो गई है। तो बस इसमें अब हम डाल देंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, आधे थोड़े से बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए, और इसमें सब इसमें ड्राई फ्रूट्स ये डाल देंगे। आप चाहें तो नारियल भी इसमें डाल सकते हैं। तो बस इसको यहाँ पर हमने नारियल भी इसमें डाला है। बस इसको चार से पाँच मिनट और पका लेंगे, जिससे कि ये ड्राई फ्रूट्स थोड़े से इसमें फूल जाएं। तो यहाँ पर हम डाल देंगे केवड़ा वाटर।
आधा चम्मच हमने इसमें केवड़ा वाटर डाला है। अगर केवड़ा खाली केवड़ा है तो उससे में आप एक से दो ड्रॉप डालें और केवड़ा वाटर है तो आधा चम्मच डाल दें। तो बस यहाँ पर ये तैयार है बहुत ही लजीज खीर। और यहाँ हमने ये डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखिएगा आप इसका टेक्सचर, ये कितनी सिल्क की और कितनी क्रीमी बनकर तैयार है। तो ये दोनों डिशेस ख़ास तौर पर Muharram में भी बनाई जाती हैं और वैसे भी आप इसको बनाकर खा सकते हैं। बस यहाँ पर हम गार्निश कर देंगे ये बचे हुए मेवा से। तो दोनों डिशेस कितनी आसान और कितनी अच्छी बनी हैं, एक बार इनको ज़रूर बनाइएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत पसंद आएंगी। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पहले बनाइएगा फिर हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये डिशेस कैसी लगी। तो आपको ख़ुद देखने से पता चल रहा होगा ये खीर लाजवाब बनी है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें। अल्लाह हाफिज़।